तो 20 सितंबर से श्राद्ध शुरू हो चुके हैं। पितृपक्ष में श्राद्ध का भोजन कैसा होना चाहिए और श्राद्ध के भोजन में क्या नहीं पकाना चाहिए और कौन सी सब्जी बनानी चाहिए, कौन सी नहीं बनानी चाहिए। तो खीर और पूरी अनिवार्य है और गंगा जल, दूध, शहद, कुश और तिल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तिल पिशाचों से श्राद्ध की रक्षा करते हैं। चना, मसूर, उड़द, कुल्थी, सत्तू, मूली, काला जीरा, कचनार, बड़ी सरसों, काली सरसों की पत्ती, बासी, खराब अन्न, फल और मेवे इत्यादि, ये सब भोजन में नहीं पकाना चाहिए। और साथ ही साथ आप किसी ब्राह्मण को भोजन कराते हैं तो लोहे का आसन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। रेशमी, सूती या फिर लकड़ी का आसन पे आप भोजन करा सकते हैं। तो ये थी खास जानकारी कि श्राद्ध में कौन सी सब्जी बनानी चाहिए, कौन सी नहीं बनानी चाहिए और ख़ास तौर पे लहसुन प्याज का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।